जी, आज का हमारा टॉपिक है difference between prokaryotic and eukaryotic cell. सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल किसे कहते हैं। प्रोकैरियो वो प्रोकैरियोटिक जिनमें प्रोकैरियोटिक सेल पाया जाता है, प्रोकैरियोट्स जिनमें प्रोकैरियोटिक सेल पाया जाता है, उनको हम प्रोकैरियोट्स बोलते हैं। और वो यूकैरियोट्स जिनमें यूकैरियोटिक सेल पाया जाता है, उन्हें यूकैरियोट्स बोला जाता है। सबसे पहले प्रोकैरियोट्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है और प्रोमीन बी मीन्स बिफोर। और यूकैरियोटिक वो होते हैं ई यू यूकैरियोटिक वो होते हैं जिनमें ट्रू प्रोमिनेंट न्यूक्लियस पाया जाता है। सबसे पहले जो डिफरेंस फर्स्ट देखेंगे वो होगा प्रोमिनेंट न्यूक्लियस का। जो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं, उसको हम देखेंगे। जो प्रो न्यूक्लियस को लेके अगर देखें तो बैक्टीरिया के अंदर भी डीएनए सस्पेंडेड फॉर्म में पाया जाता है। जिस रीजन में डीएनए पाया जाता है प्रोकैरियोटिक सेल में, उसे न्यूक्लियोइड बोला जाता है और उसके इर्द गिर्द जो है वो मेम्ब्रेन नहीं होती है डीएनए के इर्द गिर्द। इसके अलावा उनके डीएनए में प्रोटीन भी नहीं होती है, जबकि यूकैरियोटिक जो होता है उनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है, क्रोमोसोम, उनके इर्द गिर्द क्या पाई जाती है, मेम्ब्रेन पाई जाती है, जिसको हम प्रॉपर न्यूक्लियस का नाम देते हैं। और जो इनका जेनेटिक मटेरियल होता है उसमें DNA plus protein, histone protein पाई जाती है। दूसरा डिफरेंस अगर देखें तो वो है membrane bounded organelles. Eukaryotic cells cells जो होते हैं उनमें मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनालिस पाए जाते हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया है, प्लास्टिड्स हैं, हम पीछे सारे पढ़ के आए हुए हैं, वैक्यूल्स वगैरह हैं। जबकि प्रोकैरियोटिक सेल्स जो हैं उनमें मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनालिस बिल्कुल नहीं होते हैं। अगर आप ज़रा देखें यहाँ पे डिफरेंस, तो सेंटर में आपको बिल्कुल यूकैरियोटिक सेल में क्या नज़र आ रहा है, न्यूक्लियस नज़र आ रहा है, उसके सेंटर में डार्क स्पॉट है जिसे न्यूक्लियोलस बोलते हैं, और थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर नज़र आ रहे हैं जो जेनेटिक मटेरियल क्रोमेटिन कहलाता है, जो ड्यूरिंग सेल डिवीजन क्रोमोसोम में चेंज हो जाता है। जबकि आप प्रोकैरियोटिक सेल में देखें तो सेंटर में बिल्कुल जो है वो आ, क्या पाया जा रहा है, लार्ज क्रोमोसोम या डीएनए कहते हैं इसे, डीएनए पाया जा रहा है, जिस रीजन में पाया जा रहा है उसे न्यूक्लियोइड बोला जाता है। ठीक है, तो इनमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है। जी आगे चलिएगा। यूकैरियोटिक और यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक में अगर देखें तो तीसरा पॉइंट जो बनता है वो साइज है। यूकैरियोटिक सेल जो होते हैं वो टेन टाइम्स लार्जर होते हैं as compare to prokaryotic cell. मतलब कि प्रोकैरियोटिक सेल जो है वो ह्यूमन सेल से आमतौर पे दस गुना छोटा होता है। उसके बाद सेल वॉल का डिफरेंस अगर देखा जाए तो सेल वॉल में जो बैक्टीरिया या प्रोकैरियोट्स होते हैं उनमें जो सेल वॉल होती है वो पेप्टाइडोग्लाइकिन की बनी होती है। पेप्टाइडोग्लाइकिन क्या होता है, अमाइनो एसिड और शुगर का कॉम्बिनेशन होता है, मटेरियल होता है जो कि सेल वॉल बनाता है बैक्टीरिया की।
उसके बाद देखिएगा यूकैरियोटिक में सेल वॉल देखिएगा। यूकैरियोटिक में सेल वॉल जो है प्लांट्स में पाई जाती है, काइटिन में पाई जाती है। प्लांट्स में जो सेल वॉल पाई जाती है उसमें सेलुलोज पाया जाता है, जबकि काइटिन में जो सेल वॉल, फंजाई में जो सेल वॉल पाई जाती है वो काइटिन की बनी होती है। उसके बाद देखेंगे राइबोसोम। यूकैरियोटिक सेल में जो राइबोसोम होते हैं वो as compare to prokaryotic cell larger in size होते हैं। अगर आप देखें तो इसमें टू सब यूनिट्स पाए जाते हैं, लार्ज सब यूनिट और स्मॉल सब यूनिट। तो राइबोसोम क्या फंक्शन करते हैं, हम यहाँ पर प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं, उसे प्रोटीन फैक्ट्री बोला जाता है। तो ये थे डिफरेंस किसमें, प्रोकैरियोटिक सेल में और यूकैरियोटिक सेल में। उसके बाद ये डायग्राम ज़रा देखिएगा तो इसमें प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में देखिएगा, जो प्रोकैरियोट्स होते हैं वो सबसे ओल्डेस्ट टाइप सेल्स होते हैं, स्मॉल होते हैं, सिंपल होते हैं, इनमें न्यूक्लियस नहीं होता, इनमें ऑर्गेनालिस भी नहीं होते, ये सिंगल सेल्ड होते हैं। जबकि यूकैरियोटिक में देखिएगा ये प्रोकैरियोट से ही इवॉल्व होते हैं, अगली नस्लें हैं उसकी, ये लार्जर होते हैं as compare to prokaryotic cell, more complex होते हैं, इनमें न्यूक्लियस होता है, इनमें ऑर्गेनालिस भी होते हैं और इसके अलावा सिंगल सेल्ड और मल्टी सेलुलर दोनों में होता है। एक चीज़ जो इन दोनों में कॉमन होती है कि उसमें भी डीएनए पाया जाता है और इसमें भी डीएनए पाया जाता है, इसमें भी साइटोप्लाज्म होता है, यूकैरियोटिक में भी साइटोप्लाज्म होता है, इसकी भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, उसकी भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। तो दोनों में क्या पाया जाता है, दोनों में राइबोसोम्स भी पाए जाते हैं। लेकिन राइबोसोम्स का क्या डिफरेंस है, जो यूकैरियोटिक राइबोसोम्स होते हैं वो साइज़ में बड़े होते हैं और जो प्रोकैरियोटिक राइबोसोम्स होते हैं वो साइज़ में छोटे होते हैं। जी आगे देखिएगा लाइसोसोम, ये लास्ट ऑर्गेनेली है हमारा, और उसके बाद हम फर्दर फोर्थ चैप्टर का ए एल पी के अकॉर्डिंग जो है वो नेक्स्ट टॉपिक्स देखेंगे। लाइसोसोम, लाइसोसोम जो है ये भी ऑर्गेनेली होता है, इसके गिर्द भी मेम्ब्रेन होती है। लाइसो का मतलब होता है स्प्लिटिंग, सोम्स सोमा से निकला है जिसका मतलब होता है बॉडी। तो इंट्रोडक्शन में सबसे पहले डिस्कवरी देखेंगे हम। जी डिस्कवरी में क्या था, इसको रैनी डी ड्यूफ ने 1949 में डिस्कवर किया था, क्रिश्चियन रैनी डी ड्यूफ ने। और इस इसके अलावा इन्होंने फिजियोलॉजी भी इसकी देखी थी और इसके ऊपर इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। जी लाइसोसोम का स्ट्रक्चर देखिएगा तो ये सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलिस होते हैं। ये यूकैरियोटिक सेल में पाए जाते हैं, साइटोप्लाज्म के अंदर होते हैं, ये स्फेरिकल होते हैं, राउंड होते हैं और इनमें एंजाइम्स पाए जाते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें तो ये पिंक कलर में आपको क्या नज़र आ रहे हैं, लाइसोसोम्स नज़र आ रहे हैं और इनके अंदर एंजाइम्स पाए जाते हैं। और एंजाइम्स का क्या फंक्शन है वो हम फंक्शन में डिस्कस करेंगे। जी फंक्शन देखते हैं, जो लाइसोसोम्स होते हैं इनमें स्ट्रॉन्ग डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, एसिड हाइड्रोलेसिस होते हैं और ये क्या क्या काम करते हैं, डाइजेशन ऑफ फूड करते हैं, फैगोसाइटोसिस मतलब ईटिंग करके, इनगल्फ फॉरेन पार्टिकल वायरस और बैक्टीरिया को इनगल्फ करते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं।
इसके अलावा डेड ऑर्गेनालिज जो होते हैं या ऐसे सेल जो कि डेड हो चुके होते हैं, जो कि बिल्कुल नॉन फंक्शनल फॉर्म में आ चुके होते हैं, worn out non functional form में आ चुके होते हैं, नकारा हो चुके होते हैं, उनको सेल से या बॉडी से रिमूव करवाते हैं। जी ज़रा ये देखिएगा कि अगर ये काम हमारी बॉडी के अंदर जो है आमतौर पे वाइट ब्लड सेल्स कर रहे होते हैं कि वो फॉरेन एजेंट्स को लेते हैं, वहाँ पर बैक्टीरिया रिसेप्टर्स के साथ अटैच है, फिर वो अंदर आ जाता है, उसके गिर्द मेम्ब्रेन आ गई है और उसके बाद इसे फैगोसाइटोसिस भी बोला जाता है। ये जो ब्लू कलर में लाइसोसोम है, ये जो रेड कलर जिसमें मेम्ब्रेन भी है एज वेल एज क्या है बैक्टीरिया, ये इसके साथ मिल जाएगा। फ्यूज़ करने के बाद क्या होगा, वो उस बैक्टीरिया की ब्रेक डाउन कर देगा और वो बैक्टीरिया जो है वो क्या होगा, एक्सोसाइटोसिस हो जाएगी, वो बॉडी से बाहर मूव कर जाएगा। उसके बाद लाइसोसोम एक और इम्पोर्टेंट जो है वो काम करता है, दैट इज़ द ऑटोफेजी. ये इसका मतलब auto mean self, phagy mean eating, self eating होते हैं ये। इसके अलावा लाइसोसोम जो है वो डेवलपमेंटल स्टेजेस में भी काम करता है। ये क्या करता है, आमतौर पे मोड ऑफ एक्शन देखिएगा इसका। लाइसोसोम जो है वो वैक्यूल के साथ मिल जाता है और और वैक्यूल भी कौन सा, फूड वैक्यूल जिसमें टारगेटेड मटेरियल होता है, और इसके एंजाइम जो हैं वो ब्रेक डाउन करते हैं मटेरियल की और ताकि वो बॉडी को हार्म ना पहुंचा सके। उसके बाद देखिएगा लाइसोसोम में सुसाइडल बैग्स हैं। लाइसोसोम जो है उन्हें सुसाइडल बैग्स भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये इस सेल के तमाम अगर इसकी मेम्ब्रेन जो है वो ब्रेक डाउन शो कर जाए तो इसके सारे एंजाइम सेल में आ जाएंगे। तो ये क्या करेंगे, सेल के एंजाइम जो हैं ये सेल में जैसे ही आएंगे इसके सारे एंजाइम जो हैं वो सेल ईटिंग करना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो ये सुसाइडल बैग्स भी कहलाते हैं। एज वेल एज ये क्या करते हैं कि अगर जितने भी डेड सेल्स या ऑर्गेनालिज्म जो काम करना छोड़ चुके हैं वो उनकी ब्रेक डाउन करते हैं, उसे सेल से बाहर निकाल देते हैं। और अगर ये सेल में रिलीज़ हो जाते हैं बाय चांस और इनकी ये जो है सेल मेम्ब्रेन टूट जाती है, ब्रेक डाउन शो करती है, तो ये सेल के कंपोनेंट को भी फौरी तौर पे क्या खा क्या करेगा, खा जाएगा, डाइजेस्ट कर जाएगा। जी, तो ये था आज का हमारा टॉपिक लाइसोसोम और difference between prokaryotic and eukaryotic. आप लोगों ने डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जो है उसको बेहतरीन तरीके से जो है वो रेडी करना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड के हवाले से।